नमस्कार, मैं रुपेश कुमार उड़ान आईएएस के ई लर्निंग प्लेटफॉर्म में आप सभी का स्वागत करता हूं। आप सभी को ज्ञात है, हमारी संस्थान के द्वारा CGPSC प्री एवं व्यापम के जो आगामी परीक्षा है उसके लिए महत्वपूर्ण MCQ श्रृंखला चलाई जा रही है, जिसके तहत आज मैं आपके समक्ष भारत के भूगोल के प्रश्नों को लेकर उपस्थित हुआ हूं। उससे पहले आप सभी के लिए एक महत्वपूर्ण जानकारी है। हमारी संस्थान के द्वारा जो व्यापम के आगामी परीक्षा है महिला पर्यवेक्षक, इसके लिए एक विशेष बैच लॉन्च की जा रही है 24 जुलाई से। ये बैच दोपहर 11 बजे से लेकर दोपहर 2 बजे तक संचालित की जाएगी। ये बैच मुख्य रूप से एग्जाम को ओरिएंटेड लेकर बनाया गया है। किस प्रकार से वहां पे प्रश्नों को आएंगे उसके आधार पर मुख्य रूप से जो सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग अध्ययन करवाया जाएगा। इस बैच की खासियत ये है, ये मुख्य रूप से ऑफलाइन के साथ साथ आपको ऑनलाइन भी सुविधा प्रदान की जाएगी। साथ ही जो भी अध्ययन करवाया जाएगा उसका आपको पीडीएफ नोट्स भी प्रोवाइड करवाई जाएगी। न्यूनतम शुल्क पर है ये मुख्य रूप से। अधिकतम जानकारी के लिए आप दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। बढ़े हम अपने प्रश्नों की ओर, तो पहला प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न, राज्यों के किस समूह के साथ नागालैंड की सीमा जो है साझा करती है? नागालैंड। बात करें अगर हम भारत के सेवन सिस्टर स्टेट का, तो सेवन सिस्टर जो स्टेट है, ये जो पूर्वोत्तर वाला जो हिस्सा है, अरुणाचल प्रदेश, ये है आपका नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा और बीच में है आपका असम और एक है आपका मेघालय। इन सातों राज्यों को सेवन सिस्टर के नाम से जाना जाता है पूर्वोत्तर भारत में। यहीं पे देखें अगर नागालैंड की जो सीमा है किसके किसके साथ लग रही है, तो एक है आपका उत्तर में इसके अरुणाचल प्रदेश एक राज्य, दक्षिण पे मणिपुर और पश्चिम में आपका असम। तो तीन राज्यों का समूह जो है नागालैंड के साथ सीमा साझा कर रही है। अगर ऑप्शन के अनुसार देखें तो अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय सीमा नहीं बना रही है यहाँ पे। वहीं अरुणाचल प्रदेश, असम और मणिपुर, ये जो समूह है ये क्या कर रही है, नागालैंड राज्य के साथ सीमा साझा कर रही है। तो हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा, बी आंसर आपका सही होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, नदियों के लंबाई के आधार पर अवरोही क्रम में सही अनुक्रम कौन सा होगा? यहाँ पे अवरोही क्रम कहने का मतलब डिसेंडिंग ऑर्डर, मतलब घटता हुआ क्रम। देखें अगर नदियों के क्रम को, ये जो नदियां हैं मुख्य रूप से, जैसे कि हम एक पढ़ते हैं महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, ये जो पूर्व की ओर नदियां प्रवाहित होती है ये है। वहीं बात करें पश्चिम की ओर तो एक नदी पढ़ते हैं नर्मदा और एक हम पढ़ते हैं ताप्ती नदी, नर्मदा और ताप्ती। तो यहाँ पे नर्मदा नदी का जो लंबाई है, कुल लंबाई ये 1312 किलोमीटर है। वहीं ताप्ती नदी का अगर देखें तो ये लगभग 724 किलोमीटर के आसपास है। और बात करें गोदावरी का, गोदावरी नदी पूरे दक्षिण भारत का सबसे लंबी नदी है, चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर। और वहीं हम बात करें छत्तीसगढ़ से निकलने वाली नदी महानदी, तो इसकी कुल लंबाई की बात करें तो आठ सौ अंठावन किलोमीटर है। ये नदी का एक किलोमीटर की लंबाई है। इसको जमाना है अधिकतम से न्यूनतम की ओर अवरोही क्रम में, तो सबसे पहला जो होगा कौन सा होगा, गोदावरी नदी। दूसरे नंबर पे आप देख रहे हैं नर्मदा नदी, तीसरे पे महानदी और चौथे पे कौन होगा आपका ताप्ती नदी। इस क्रम को अगर यहाँ देखा जाए तो गोदावरी, महानदी, ये ऑप्शन गलत है यहाँ पे। दूसरा देखें गोदावरी, नर्मदा, महानदी और ये ताप्ती, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी ही सही होगा। तो ध्यान देंगे नदियों की लंबाई के अनुसार भी कभी-कभी प्रश्न आते हैं, तो आप अगर नदियों की लंबाई पता है तो आप उसका क्रम भी यहाँ से निकाल सकते हैं। क्लियर? बढ़े आगे प्रश्न की ओर। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखा जाए अगर कथनों को तो सबसे पहला कथन दिया गया यहाँ पे, दक्षिण भारत से उत्तर भारत की ओर मानसून की अवधि घटती है। तो इसको देख लेते हैं किस प्रकार से ये प्रश्न पूछा गया है। तो देखिए अगर भारत की जो मानसूनी हवाएं हैं वो मुख्य रूप से दक्षिण पश्चिम मानसूनी हवाएं हैं, दक्षिण पश्चिम मानसूनी हवाएं ये जो है इस क्षेत्र से दो भागों में बढ़ जाता है, एक बंगाल की खाड़ी और एक अरब सागर की खाड़ी। जब बंगाल की खाड़ी में पहुंचती है तो यहाँ पे मुख्य रूप से एक है अंडमान निकोबार, अंडमान निकोबार, और यहाँ पे भारत का नॉर्थ ईस्ट, एक यहाँ पे पहुंचती है, एक यहाँ पे, और एक पहुंचती है बंगाल वाले क्षेत्र में। ये जो हिस्सा है सबसे पहले केरल, कर्नाटक और यहाँ पे आपके महाराष्ट्र वाला क्षेत्र में। मतलब अगर क्वेश्चन को अगर देखा जाए तो क्या लिखा है, दक्षिण भारत से उत्तर भारत की ओर मानसून की अवधि मतलब समय में क्या होती है, घटती है बोले। तो ध्यान से समझना, जैसे कि ये जो हिस्सा है केरल वाले हिस्से में एक जून को यहाँ पे मानसूनी हवाएं पहुंच जाती है। आगे बढ़ते बढ़ते यहाँ पे पांच जून, यहाँ पे दस जून, वहीं अगर इधर देखें उड़ीसा बंगाल वाले में तो यहाँ पे दस जून के आसपास, मध्य में पंद्रह जून के आसपास, इस प्रकार से आगे की ओर बढ़ रही है उत्तर से दक्षिण की ओर, वैसे वैसे अवधि क्या हो रही है, घट रही है।
जैसे कि कभी पांच दिन लग गया, किसी में दो दिन लग गया, ऐसा क्या है घटते क्रम में। दूसरा अगर देखें, उत्तर भारत के मैदानी भागों में वार्षिक वृष्टि की मात्रा पूर्व से पश्चिम की ओर घटती है। यहाँ पे अगर देखें मैदानी भाग में, तो ये हिस्सा अगर हम देखे जाते हैं, जैसे कि उड़ीसा, उड़ीसा पे डेढ़ सौ सेंटीमीटर वर्षा होती है, लेकिन जैसे ही ये मैदान की ओर अग्रसर होती है तो छत्तीसगढ़ में ये 120 सेंटीमीटर हो जाती है। हम औसत की बात करें तब यही एमपी जाते जाते हंड्रेड हो जाता है। तो ये क्या हो रहा है, पूरब से पश्चिम की ओर जाते जाते वर्षा की मात्रा में क्या हो रही है, कमी हो रही है। मतलब प्रश्न के अनुसार अगर देखा जाए तो हमारा पहला और दूसरा कथन दोनों क्या है यहाँ पे सही कथन। तो यहाँ पे अगर ऑप्शन देखा जाए तो ऑप्शन नंबर सी क्या है हमारा, ये सही आंसर रहेगा। क्लियर है ये? बढ़े अगले प्रश्न की ओर, देखते हैं अगला प्रश्न। मेघालय का पठार है, ये क्वेश्चन है डायरेक्ट आपका कि मेघालय का पठार है मतलब किसका भूभाग है, ये क्वेश्चन करने का इसका उद्देश्य है। तो हम अगर देखते हैं मेघालय का पठार, जैसे आपको अभी सेवन सिस्टर में ही बताया आपको कि इस सेवन सिस्टर में एक राज्य है मेघालय, ये है मेघालय जिसकी राजधानी है शिलोंग। तो ये मुख्य रूप से ये जो आपका प्रायद्वीपीय भारत है, प्रायद्वीपीय भारत, इस प्रायद्वीपीय भारत से क्या हो चुकी है, अलग होके इस सेवन सिस्टर के साथ बनी है यहाँ पे। लेकिन ये अलग तो हुई है, लेकिन किसका भूखंड था, तो ये मुख्य रूप से प्रायद्वीपीय भारत का था। जब हम पढ़ेंगे इसके इतिहास में तो यहाँ पे एक भूभाग है जिसको बोला जाता है मालदा भूमि, मालदा भूमि। इसी मालदा भूमि के नीचे धंसने के वजह से ये जो प्रायद्वीपीय पठार से अलग हुआ है ये मेघालय का पठार। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी आपका क्या होगा, ये सही आंसर होगा। बढ़ते हैं आगे प्रश्नों की ओर। भारत में सर्वाधिक वर्षा खाली स्थान क्षेत्र में होती है। अगर देखा जाए यहाँ पे वर्षा का वितरण अभी आपको मैंने बताया ये वाले क्षेत्र में कि भारत के कौन से क्षेत्र में वर्षा सर्वाधिक होती है। अगर हम सेंटीमीटर की बात करें या उसमें उसकी दर की बात करें तो ये जो हिस्सा है आपका मुख्य रूप से पश्चिमी घाट, ये वाला, यहाँ पे लगभग 200 से 300 सेंटीमीटर वर्षा होती है ये वाले क्षेत्र में। वहीं अंडमान निकोबार वाला जो क्षेत्र है यहाँ पे लगभग 200 सेंटीमीटर के आसपास वर्षा होती है। और ये आपका नॉर्थ ईस्ट अर्थात मेघालय वाला जो हिस्सा है यहाँ भी 200 सेंटीमीटर के पास वर्षा होती है। तो भारत की सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र ये तीन एरिया है, अंडमान निकोबार, मेघालय वाला हिस्सा और आपका पश्चिमी घाट। क्योंकि मैंने आपको बताया कि पूर्व से पश्चिम की ओर जैसे जैसे जाते हैं वर्षा की मात्रा में कमी होती है, तो जहां पे पहले मिलेगा वहां पे वर्षा सर्वाधिक होगी। तो इसके अनुसार आंसर अगर देखा जाए तो पश्चिमी घाट, अंडमान और ये मेघालय, तो आपका ऑप्शन नंबर ए ही क्या है आपका सही आंसर है। तो ये जलवायु का क्वेश्चन है यहाँ पे, ठीक है। देखिए अगला प्रश्न, किस प्रकार की मृदा में सबसे अधिक निक्षालन होता है? अगर हम बात करें मिट्टी का तो भारत में मुख्य रूप से आठ प्रकार की मिट्टियां पाई जाती है। आठ प्रकार की मिट्टी, और इस आठ प्रकार की मिट्टी में एक हम मिट्टी पढ़ते हैं जिसका नाम है लेटेराइट, लेटेराइट मिट्टी। और ये मिट्टी मुख्य रूप से उन क्षेत्रों में पाई जाती है जहां पे तीव्र वर्षा या बोल सकते हैं तीव्र ढाल होती है और वर्षा जो है अधिक होता है। तीव्र ढाल के साथ वर्षा क्या होती है? अधिक होता है। जैसे कि ये कोई ढलान वाला क्षेत्र है और यहाँ पे वर्षा अधिक होगा तो ये मिट्टी के ऊपरी सतह का निक्षालन करके बहा कर वो ले जाती है। जब ये ऊपरी सतह बहा कर चली जाती है तो इसके जो आंतरिक भाग है वहां पे कंकरीली भूमि बच जाती है और यही कंकरीली भूमि क्या कहलाती है? लेटेराइट मिट्टी कहलाती है। जो मुख्य रूप से कहाँ पाई जाएगी? जहां पे सर्वाधिक वर्षा होती है और तीव्र ढाल भी होते हैं। तो भारत में अगर देखें तो ये जो पश्चिमी घाट वाला हिस्सा ये वाला, यहाँ पे क्या पाई जाएगी? लेटेराइट मिट्टी। पाट प्रदेश की बात करें तो हम देखते हैं पूर्वी पठार पे, साथ साथ हम ये देखते हैं छत्तीसगढ़ का जो उत्तर पूर्वी हिस्सा है पाट प्रदेश, जशपुर सामने पाट है आपका, सरगुजा वाला है, तो वहां पे कौन सी मिट्टी पाई जाती है? लेटेराइट मिट्टी, जिसको छत्तीसगढ़ में भाटा या मुरमी के नाम से भी जाना जाता है। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा है, यहाँ पे सर्वाधिक निक्षालन किसका होता है? तो अगर ऑप्शन देखिए, ऑप्शन नंबर ए क्या है आपका? सही है, तो ये आपका सही आंसर होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि किस प्रकार से आगे। आ, सूची वन को सूची टू के साथ सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन करना है। यहाँ पे सूची वन जो दिया है वो दर्रा पास जिसको बोला जाता है, और यहाँ पे सूची टू है उस दर्रे संबंधित स्टेट राज्य के बारे में दिया गया है। देखा जाए अगर सबसे पहला जो दर्रा दिया गया है जोजिला दर्रा, ये जोजिला दर्रा मुख्य रूप से कहाँ पे है? ऑप्शन के अनुसार जम्मू कश्मीर में है। बारालाचा दर्रा मुख्य रूप से कहाँ पे है? ये हिमाचल प्रदेश में है। तो ए का फोर और बी का थ्री, इसी को पहले देखते हैं। यहाँ पे देखो ए का फोर यहाँ भी है, ए का फोर, पहले तो इसको हटा दो आप, दो ऑप्शन कैंसिल हुआ, बचे दो ऑप्शन। इसमें देखते हैं ए का फोर, ए का फोर, बी का थ्री देखते हैं यहाँ पे नहीं है, ये बी का थ्री है, तो इसी ऑप्शन में मैच कर लीजिए आप। झेलेपला, ये झेलेपला मुख्य रूप से कहाँ पे है? सिक्किम पे है, तो सी का वन तो डी का टू, तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी आंसर आपका सही होगा। तो ये कभी कभी क्वेश्चन बनते हैं दर्जे के आधार पे, या ऐसे भी क्वेश्चन आते हैं कि कौन सा दर्रा किन दो क्षेत्रों को जोड़ने का काम करता है, यहाँ पे ये वाले हिस्से पे, तो पढ़ेंगे इसको आगे किसी अन्य वीडियो में वहां पे, ठीक है। देखिए अगले प्रश्न, भारत में निम्नलिखित में से किस प्रकार का वन सर्वाधिक वृहद क्षेत्र में फैला हुआ है? अगर हम बात करें भारत में जो वार्षिक वितरण है, और भारत में एक रेखा गुजरती है जिसका नाम है कर्क रेखा। कर्क रेखा ऊपर वाला उपोष्ण, नीचे वाला उष्णकटिबंध कहलाता है, जिसकी वजह से भारत की जलवायु भी क्या होती है, बहुत परिवर्तन आता है, प्रभाव पड़ता है उससे कहीं ना कहीं। साथ साथ वर्षा का वितरण देखे थे, जहां पे सर्वाधिक वर्षा हो रही थी, देख लीजिए आप, ये पश्चिमी घाट में होता था, ये आपका उत्तर पूर्वी में, और यहाँ पे अंडमान निकोबार। जहां सर्वाधिक वर्षा होगी वहां पे हमेशा सदाबहार वनस्पति पाए जाएंगे। लेकिन भारत के संपूर्ण क्षेत्र में सर्वाधिक वर्षा नहीं होती थी, 200 सेंटीमीटर से अधिक। औसतन वर्षा होती है ये मध्य वाले क्षेत्र में, और इसी मध्य वाले क्षेत्र का जो वनस्पति पाया जाता है उसको बोला जाता है उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन। तो सर्वाधिक कहाँ पे पाया जाता है भारत में, तो ये वाला वनस्पति पाई जाती है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, ये सी आपका सही आंसर हो गया। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से चंबल घाटी योजना से संबंधित नहीं है पूछा है ना यहाँ पे, कौन सा परियोजना जो है चंबल घाटी परियोजना संबंधित नहीं है, और ये जो कूट दिया है इसके आधार पर आंसर निकालना है। तो देखते हैं, पहला जो है आपका गांधी सागर, जवाहर सागर। अगर हम देखा जाए ये आपका यमुना नदी है, यमुना नदी, और इस यमुना नदी की एक सहायक नदी है जिसका नाम है चंबल। विंध्याचल पर्वत क्षेत्र से निकलता है, ये चंबल नदी है, इस प्रकार से प्रवाहित हो रही है। इस नदी का नाम है चंबल, जो तीन राज्यों से होकर गुजरता है, एक आपका मध्य प्रदेश, एक आपका राजस्थान और एक आपका यूपी। तीन राज्यों से होकर प्रवाहित होता है। इस एमपी में एक परियोजना है जिसका नाम है गांधी सागर परियोजना, गांधी सागर। और राजस्थान के कोटा में क्षेत्र है जिसका नाम है जवाहर सागर परियोजना, जवाहर सागर। मतलब गांधी और जवाहर सागर किसमें है, चंबल नदी पे है, और यहाँ पे नहीं है वो पूछा गया है। तो ऑप्शन एक और दो क्या होगा, गलत। मतलब ये है इसमें ना, और जो नहीं है वो पूछा गया है। तो अगर आप देख रहे हो एक और दो यहाँ पे है, दो यहाँ पे है, एक यहाँ पे है, तो ये क्या हो गया, कैंसिल हो गया। बचे कौन से, तीन और चार। ये गोविंद सागर जो है आप देखते होंगे जब व्यास और सतलज नदी यहाँ पे संगम करती है कपूरथला डिस्ट्रिक्ट नामक क्षेत्र में, वहां पे बनता है गोविंद सागर जलाशय। आप उसको भाखड़ा नांगल डैम के नाम से जानते हैं। गोविंद वल्लभ पंत सागर, ये छत्तीसगढ़ से निकलने वाली नदी रिहंद नदी पे बनता है, ये ये यूपी पे है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन के अनुसार क्या हो जाएगा, सी आंसर सही होगा। क्लियर ये? देखिए अगले प्रश्न, गंगा नदी तंत्र में विचार कीजिए, गंगा नदी के बारे में पूछा गया है। पहला है गंगा नदी का उद्गम उत्तरकाशी जिले में गोमुख के निकट गंगोत्री हिमनद से हुआ है, देखा जाएगा, इसको भी पढ़ेंगे आगे। गंगा की दो शीर्ष धाराएं अलकनंदा एवं भागीरथी है, ये भी देखते हैं आगे, जो कि देवप्रयाग नामक जगह पे क्या करती है, गंगा का निर्माण करती है। गंगा जो है हरिद्वार के निकट पहाड़ों से निकलकर मैदानी भागों में प्रवेश करती है। देखते हैं गंगा नदी के बारे में थोड़ा सा। एक नदी पढ़ा रहा हूं मैं अलकनंदा, इस नदी का नाम है अलकनंदा नदी, ठीक है। और एक नदी आती है गोमुख के गंगोत्री ग्लेशियर से, जिसका नाम है भागीरथी नदी, ये है भागीरथी नदी। अब पहला जो ऑप्शन है उसके अनुसार अगर देखा जाए यहाँ पे कि गंगा नदी का उद्गम उत्तरकाशी जिले के गोमुख के निकट गंगोत्री ग्लेशियर से होता है, तो यहाँ पे ये जो भागीरथी नदी है ये है गंगोत्री ग्लेशियर, गोमुख के गंगोत्री ग्लेशियर, या हिंदी में उसको हिमनद बोला जाता है। तो पहला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। जहां पे अलकनंदा और भागीरथी मिलती है यहाँ पे, इसके बाद से ये जो नदी है यही नदी क्या कहलाती है, गंगा नदी कहलाती है। पहले क्या आती थी, अलकनंदा और भागीरथी, जहां पे संगम किया क्या कहलाया उसके बाद गंगा, और जो स्थल है संगम स्थल उस जगह का नाम है देवप्रयाग, देवप्रयाग। और इससे पहले ये जो गंगा नदी है ये पहाड़ों पे प्रवाहित हो रही थी और यहाँ के बाद ये नदी मैदानों में बहती है, जो जगह का क्या नाम है, हरिद्वार। हरिद्वार से क्या होता है, गंगा नदी जो है मैदानी भागों में प्रवेश करता है। तो अगर हम देखें इस क्वेश्चन में तो तीनों ऑप्शन क्या है, सही है। तो ऑप्शन अगर देखा जाए तो डी क्या होगा आपका, ये सही आंसर लिया जाएगा। क्लियर हुआ ये? देखते हैं आगे प्रश्न की ओर। ठीक है, पन्ना मध्य प्रदेश में एक बहुत महत्वपूर्ण स्थान है। यह निम्न में से किस खनिज के लिए या खदान के लिए जानी जाती है? आप पन्ना नाम बहुत चर्चित है, सुने होंगे, ठीक है ना। तो ये मुख्य रूप से आपके लिए है कि आप इसका आंसर क्या लेना चाहेंगे, तो कमेंट बॉक्स में आप बताएंगे कि इसका आंसर क्या सही होगा, क्योंकि बहुत ही चर्चित है। क्लियर? आप कमेंट करेंगे जरूर। ठीक, देखते हैं आगे। भारत में सबसे पुराना तेल भंडार कहाँ पे है? पेट्रोलियम देखा जाए या तो तेल की बात करें तो भारत में हम देखते हैं कि मुख्य रूप से जो असम वाला जो क्षेत्र है, असम का जो क्षेत्र है यहाँ पे, तो असम जो राज्य है वहां पे एक जगह है जिसका नाम है डिगबोई।
डिगबोई क्षेत्र। आप असम का मैप देख सकते हैं, ये असम का मैप है जो असम के सबसे उत्तर हिस्से में एक जगह है डिगबोई। यहीं से पहली बार क्या किया गया था, तेल का खदान क्या किया था, उत्पादन किया गया था। ये मुख्य रूप से ये जो डिगबोई है ये यहाँ पे, ये आपका क्या होगा, सही आंसर होगा। ये 90 के दशक की बात है जब वहां पे पहली बार तेल का साक्ष्य मिला था वहां पे, ठीक है, ये ध्यान देंगे यहाँ पे, ठीक। देखिए अगला प्रश्न, भूतापी ऊर्जा जियोथर्मल, भूतापी ऊर्जा पर आधारित मणिकरण बिजली संयंत्र किस राज्य में स्थित है? हम देखते हैं कि भारत में जो एनर्जी के सोर्स हैं अलग-अलग टाइप से हैं, जैसे कि ये पूछा गया है जियोथर्मल में, ठीक है ना, मतलब भूमि के ताप का प्रयोग करके। तो हम देखते हैं कि हिमाचल प्रदेश लद्दाख वाला जो हिस्सा है वहां पे भूमि के तापमान में पानी उबलते रहता है। छत्तीसगढ़ की बात करें तो ताता पानी आप सुने होंगे बलरामपुर जिला में, जहाँ पे जियोथर्मल पावर प्लांट संचालित करने वाले हैं। तो उसी प्रकार यहाँ पे पूछा गया मणिकरण को, मणिकरण कौन से राज्य में स्थित है? तो हम देखें अगर तो हिमाचल प्रदेश है, वहां पे क्या है, ये मणिकरण नामक क्षेत्र क्या है वहां पे स्थित है, जिसमें जियोथर्मल पावर प्लांट स्थापित किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित स्थानों में कहां पे शैंपेन जनजाति पाई जाती है? अगर हम बात करें भारत की जनजाति का, जिसमें मुख्य रूप से अगर देखा जाए तो गोंड जनजाति, भील जनजाति आप सुनते होंगे, लेकिन ये जो नाम है शैंपेन, ये भारत का जो द्वीप समूह है, भारत का जो द्वीप समूह है बंगाल की खाड़ी पे अंडमान निकोबार, अंडमान निकोबार, इसी क्षेत्र में मुख्य रूप से तीन चार जनजाति पाई जाती है। काफी सारे हैं, जैसे कि मुख्यतः जरावा, ओंगेज, सेंटलीज, जरावा, ओंगेज, सेंटलीज और एक मुख्यतः आप देख रहे हैं यहाँ पे शैंपेन। तो ये जो जनजाति है सबसे ज्यादा कहाँ पे पाई जाती है, तो ये अंडमान निकोबार वाले क्षेत्र में पाया जाता है। तो ये मुख्य रूप से आंसर अगर देखा जाए यहाँ पे नीलगिरी की पहाड़ी नहीं है, नीलगिरी की पहाड़ी में टोडा जनजाति पाई जाती है मुख्यतः। ये निकोबार द्वीप क्या है, ये सही आंसर होगा यहाँ पे। आया समझ में ये? तो ऑप्शन के अनुसार आंसर क्या हो जाएगा हमारा, बी आंसर सही हो गया, ठीक। देखिए अगला प्रश्न, कुकी जनजाति। देखिए ये जो क्वेश्चन है ये मुख्य रूप से चर्चित है, करेंट से संबंधित है, तो ऐसे क्वेश्चन में थोड़ा सा ध्यान देने लायक है, ठीक है। ये जो कुकी जनजाति है मुख्य रूप से, मैं बार बार बोल रहा हूँ, जो सेवन सिस्टर वाला जो स्टेट है ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम देखे थे असम, ये वाले क्षेत्र पे असम राज्य, और इसे लगा हुआ अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर। ये जो मणिपुर है, इसी मणिपुर पे अभी आप काफी सारे करंट घटनाएं या हिंसा सुने होंगे। तो इसी मणिपुर में जनजाति मुख्य रूप से पाई जाती है कुकी जनजाति।
कुकी जनजाति। और हम देखें इसी के साथ जो विवादित हुआ था मैतई जनजाति, तो ये भी ध्यान देंगे मैतई जनजाति कहाँ के हैं, तो ये भी कहाँ पे है, मणिपुर वाले में है। नागालैंड से लगा हुआ है तो यहाँ पे नागा जनजाति पाई जाती है। तो ये आप अभी हिंसक जो घटनाएं घटी है भारत में, तो उनसे संबंधित क्वेश्चन को थोड़ा सा तैयार कर लेंगे। तो अभी आंसर जो है इस ऑप्शन के अनुसार देखा जाए तो नागालैंड, मेघालय, मणिपुर, तो मुख्यतः कहाँ पे है ये, मणिपुर वाले क्षेत्र में कुकी जनजाति, एक जनजाति का नाम है वो कुकी जनजाति। क्लियर ये? देखिए अगला प्रश्न है यहाँ पे, भारतीय उपमहाद्वीप मूलतः एक विशाल भूखंड का भाग था जिसे कहा जाता है। यहाँ पे जो भारतीय उपमहाद्वीप है वो पूछा जा रहा है कि किसका भूभाग था। जैसे कि हम पढ़ते हैं महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत, वेगनर महोदय का महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत अध्ययन करते हैं तो यहाँ पे हम पाते हैं कि वर्तमान में जो सात महाद्वीप है वो पूरा क्या था, एक भूभाग था, एक भूभाग था और इसके चारों ओर क्या था, एक जल था। जो ये भूभाग था यही क्या कहलाता था, पेंजिया, ये वाला, और जो जल एक साथ वो कहलाता था पेंथलासा, ये वाला पार्ट। ये जो है 35 करोड़ वर्ष पहले कार्बोनिफेरस युग में टूटता है दो भाग में, एक है अंगारा लैंड और नीचे है आपका गोंडवाना लैंड। अंगारा लैंड और नीचे वाला जो पार्ट है ये कहलाता है गोंडवाना लैंड, गोंडवाना लैंड। पुनः क्या होता है, इसमें आंतरिक बल की वजह से ये अलग-अलग भागों में टूटता है। जैसे कि हम देखते हैं ये वाला पार्ट नॉर्थ अमेरिका कहलाता है, ये यूरोप प्लस एशिया कहलाता है, और नीचे का जो भूभाग टूटता है ये साउथ अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका और ये अंटार्कटिका, ये अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया और ये अंटार्कटिका। तो इसी के बीचों बीच था कौन आपका, इंडियन प्लेट। तो भारतीय प्लेट किसका भूभाग हुआ, गोंडवाना लैंड का पार्ट हुआ। यहाँ ऑप्शन अगर देखा जाए तो जुरासिक नहीं है, आर्यावर्त, अंगारा लैंड, ऑप्शन डी क्या होगा आपका सही आंसर होगा यहाँ। क्लियर हुआ ये? तो थोड़ा ध्यान देना कि ये वाला जो क्वेश्चन है वो किस प्रकार से यहाँ पे पूछा गया है। आया समझ में? बढ़े अगले प्रश्न को यहाँ पे, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। देखिए पहला कथन, अगर भारत तथा श्रीलंका को पाक जल संधि और मन्नार की खाड़ी अलग करती है, बिल्कुल सही है ये। दूसरा, त्रिपुरा, असम, नागालैंड, मणिपुर ये जो है बांग्लादेश की सीमा से लगे राज्य हैं, इसको देख लेते हैं, पहले इसको समझेंगे ध्यान से। ये आपका भारत है और ये वाला हिस्सा आपका श्रीलंका है। तो हम देखते हैं इन दोनों के बीच एक ब्रिज का निर्माण किया गया है जिसको हम राम सेतु बोलते हैं या एडम ब्रिज बोलते हैं, राम सेतु या एडम ब्रिज। ये एडम ब्रिज के जो नीचे वाला जो पार्ट है ये हिस्सा ये कहलाती है मन्नार की खाड़ी, ये मन्नार की खाड़ी और ऊपर वाला पाक की खाड़ी कहलाती है। तो दोनों क्या है, एक जल संधि है, तो कहीं ना कहीं भारत और श्रीलंका के मध्य एक सीमा रेखा है यहाँ पे, ठीक है। दूसरा जो प्रश्न है, त्रिपुरा, असम, नागालैंड और मणिपुर, ये किसके साथ सीमा बना रही है? बांग्लादेश के साथ। तो पिछले मैप में मैंने आपको दिखाया था, ये नॉर्थ ईस्ट वाला जो हिस्सा है, तो यहाँ पे ये जो हिस्सा ये बांग्लादेश है, ये हिस्सा कौन सा है? ये बांग्लादेश। तो बांग्लादेश से कौन कौन सीमा बना रही है? देखो यहाँ पे एक है आपका मिजोरम, त्रिपुरा और ये मेघालय, और इधर है असम। नागालैंड ये वाला पार्ट है, तो नागालैंड सीमा बना रही क्या? नहीं बना रही। तो अगर ऑप्शन में देखोगे तो यहाँ पे नागालैंड लिखा हुआ है ये वाला पार्ट, तो ये ऑप्शन क्या होगा? बिल्कुल गलत हो जाता है। तो अगर ऑप्शन देखा जाए तो ऑप्शन एक भी क्या होगा, ये सही आंसर होगा आपका। तो ये जो क्वेश्चन है आराम से पढ़ना है, एक एक वर्ड को क्या है क्या नहीं है, इन तीनों को दोनों को देखकर ही आंसर तुक्का मार के नहीं आना है। तो पहले आप उसका अध्ययन कीजिए अच्छे से, उसके बाद जवाब दीजिए, ठीक है। तो ये जो प्रश्न था मुख्य रूप से आगामी परीक्षा के लिए क्या है, काफी महत्वपूर्ण है। जितने भी एग्जाम होंगे व्यापम के लिए चाहे पीएससी के लिए, जो भी एग्जाम आते हैं वहां पे, ठीक है। तब तक आप वीडियो में बने रहिएगा, आगे भी आपके लिए महत्वपूर्ण वीडियो की श्रृंखला लाई जाएगी। तब तक के लिए धन्यवाद।